Subscribe to SnbNews TV and press the bell icon.
अगर कोई शख्स अपनी चीज को बावन हजार रुपए में बेच दे और कुछ साल के बाद उसकी कीमत बढ़कर लाख नहीं बल्कि लाखों करोड़ रुपए हो जाए तो इसे उस आदमी की बदकिस्मती ही कहा जा सकता है। कुछ ऐसा ही एप्पल के को फाउंडर रोनाल्ड वेन के साथ हुआ और वह दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी के जरिए दुनिया के टॉप दस अमीरों की लिस्ट में शामिल होने से वंचित रह गए। एक गलत फैसला जिंदगी को पूरी तरह बदल सकता है। कुछ ऐसा ही हुआ दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी के मालिक के साथ। एप्पल दुनिया की सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी है। शुरुआती दौर में इसने कई उतार चढ़ाव देखे। अगर आपसे पूछा जाए कि एप्पल के कितने फाउंडर थे तो शायद जवाब होगा दो, लेकिन बहुत कम लोग एप्पल के तीसरे फाउंडर के बारे में जानते होंगे। इन शख्स का नाम रोनाल्ड वेन है, लेकिन वो दुनिया के सबसे बदकिस्मत इंसान के तौर पर जाने जाते हैं। एप्पल की शुरुआत एक अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर को हुई थी। इसे शुरू करने वाले लोगों में स्टीव जॉब्स, स्टीव वॉजनियाक और रोनाल्ड वेन थे। रोनाल्ड वेन उस समय कंपनी के सबसे अनुभवी इंसान थे। बयालीस साल के रोनाल्ड ने ही एप्पल का पहला लोगो भी डिजाइन किया था। इतना ही नहीं, एप्पल कंपनी का पार्टनरशिप एग्रीमेंट भी रोनाल्ड ने ही बनाया था। एक तरह से देखा जाए तो कंपनी की बुनियाद रोनाल्ड के बलबूते पर खड़ी हुई थी, लेकिन कुछ ऐसा हो गया कि उन्होंने आठ सौ डॉलर में अपने शेयर बेचकर कंपनी छोड़ दी। रोनाल्ड के मुताबिक कंपनी छोड़ने का फैसला उनका अपना था। उन्हें जॉब्स के साथ काम करने में दिक्कत हो रही थी। भले ही जॉब्स लोगों के सामने एक अच्छे स्पीकर के तौर पर सामने आए हों, लेकिन असल में जॉब्स बहुत जिद्दी और जोड़-तोड़ करने वाले इंसान थे। इक्कीस साल के स्टीव जॉब्स, पच्चीस साल के स्टीव वोज़नियाक और बयालीस साल के रोनाल्ड वेन ने मिलकर इस कंपनी की शुरुआत की थी। रोनाल्ड वेन ने अपने एक इंटरव्यू में कहा कि उस समय वो बाईस हजार डॉलर प्रति साल कमाते थे। अपने शानदार करियर को छोड़कर वो उम्र के ऐसे पड़ाव में कोई रिस्क नहीं लेना चाहते थे। कंपनी छोड़ने के बाद कुछ साल तक जॉब्स और वोज़नियाक रोनाल्ड को वापस बुलाते रहे, लेकिन रोनाल्ड ने उनकी बात नहीं मानी। उस वक्त रोनाल्ड को यह नहीं पता था कि वे कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं। एप्पल धीरे-धीरे दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बनती चली गई। इसके बाद वो दुनिया के सबसे unlucky इंसान कहलाने लगे। अगर देखा जाए तो रोनाल्ड की मौजूदगी के बिना एप्पल का कोई अस्तित्व नहीं होता, लेकिन फिर भी रोनाल्ड को बहुत कम लोग जानते हैं। इन आंकड़ों को देखकर ये बात साफ हो जाती है कि रोनाल्ड दुनिया के सबसे बदकिस्मत इंसान हैं। वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।